चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं अपन क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ में देखिए अपने पास क्या है कि ऊंचाई 2.4 सेंटीमीटर और व्यास 1.4 सेंटीमीटर। ऊंचाई कितनी दी है? 2.4 है और व्यास है 1.4। एक ठोस बेलन में उसी ऊंचाई और उसी व्यास वाला एक शंक्वाकार खोल काट दिया जाता है। ये पूरा ठोस था, इसमें से ये वाला यहाँ से काट दिया गया है। शेष बचे ठोस का निकटतम वर्ग सेंटीमीटर तक पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। अब देखिए पृष्ठीय क्षेत्रफल मतलब अब कलर कहाँ कहाँ हो सकता है, तो कलर इधर बाहर की तरफ इस सरफेस पे होगा, नीचे यहाँ पे होगा, ठीक है, और अंदर की तरफ अगर देखें तो अंदर की तरफ इस शंकु के अंदर की तरफ सारा कलर होगा यहाँ पे, ठीक है। तो इसके अंदर अपने को क्या क्या याद करना है, देखिए एक तो बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है, दूसरा अपने को क्या याद करना है, नीचे वाले इस वर्त का क्षेत्रफल, वो अपने इसके अंदर आ जाएगा, और इस शंकु का जो अपने पास वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल है वो अपने को ज्ञात करना पड़ेगा, और तीनों को अपन क्या करेंगे, जोड़ देंगे, ठीक है। तो सबसे पहले देखो अगर ये वाला 1.4 है तो इसका व्यास है वो कितना, इसकी त्रिज्या है वो कितनी हो जाएगी, तो आर का मान यहाँ पे आ जाएगा 0.7, कितना आ जाएगा 0.7 सेंटीमीटर, आधा हो जाएगा, 1.4 का आधा कितना हो जाएगा 0.7 सेंटीमीटर। और इसकी ऊंचाई, ये वाली जो बेलन की ऊंचाई है वही क्या होगी, शंकु की ऊंचाई, तो यहाँ पे इसकी ऊंचाई भी क्या होगी 2.4। तो देखो ये यहाँ पे एक त्रिभुज बन रहा है अपने पास, ठीक है, यहाँ पे अपने पास ये वाला त्रिभुज बन रहा है, ठीक है, ये वाला अपने पास एक त्रिभुज बन रहा है। तो इस त्रिभुज के अंदर अपने पास आर दिया है, एस दिया है, तो अपने को ये एल अपने को यहाँ से निकालना पड़ेगा। तो शंकु की तिर्यक ऊंचाई अपने को निकालनी है। तो शंकु की तिर्यक ऊंचाई अपन कैसे निकालेंगे, देखिए यहाँ पे अपने पास त्रिभुज दिया है, इसके अंदर क्या क्या है, ऊंचाई कितनी दी है 2.4, ये वाला मान अपने को 2.4 दिया है। फिर यहाँ पे अपने पास आधार है, आधार कितना दिया है, ये वाली त्रिज्या है आधार, ये वाला ये दिया है कितना 0.7 आया है, तो 0.7 और ये एल अपने को निकालना है, ठीक है। तो शंकु की तिर्यक ऊंचाई क्या निकालना है अपने को, शंकु की तिर्यक ऊंचाई अपने को निकालनी है, ठीक है, शंकु की तिर्यक ऊंचाई। तो शंकु की तिर्यक ऊंचाई क्या हो जाएगी, शंकु की तिर्यक ऊंचाई ऊंचाई हो जाएगी अपने पास under root H square plus R square, ठीक है। तो यहाँ से एल का मान क्या आएगा, एच का मान क्या है 2.4, 2.4 का स्क्वायर प्लस आर का मान क्या है 0.7, तो 0.7 का स्क्वायर।
तो दो पॉइंट चार का स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा, दो पॉइंट चार का स्क्वायर हो जाएगा, जो इसका होता है पाँच सौ छिहत्तर, तो ये वाला वाला हो जाएगा पाँच पॉइंट सात छः प्लस सात का स्क्वायर कितना होता है उनपचास, तो ये वाला हो जाएगा जीरो पॉइंट चार नौ। इन दोनों को अगर अपन जोड़ेंगे तो ये आएगा छः सौ पच्चीस, तो छः पॉइंट दो पाँच और छः सौ पच्चीस किसका होता है पच्चीस का, तो अपने पास इसका कितना आ जाएगा, एल का मान आ जाएगा दो पॉइंट पाँच। अंडर रूट किस, ये किसका अंडर रूट है, छः सौ पच्चीस का अंडर रूट होता है पच्चीस, तो इसका मान आ जाएगा दो पॉइंट पाँच, दो के बाद में पॉइंट है तो यहाँ पे अपने पास दो पॉइंट पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर, ये क्या हो जाएगा, ये आ जाएगी अपने पास शंकु की लंबाई। ठीक है, अब शंकु की लंबाई अपने पास आ गई है, तो अपने पास अब बेलन की ऊंचाई अपने को दे रखी है, बेलन की ऊंचाई कितनी दी है, बेलन की ऊंचाई अपने को दी है, बेलन की ऊंचाई एच अपने को दे रखी है कितनी, दो पॉइंट चार, और शंकु की त्रिज्या और बेलन की त्रिज्या, ठीक है, शंकु या बेलन की त्रिज्या या वर्त की भी, वर्त में भी यही आएगी त्रिज्या, ठीक है, वर्त की जो त्रिज्या है वो क्या दी है, ये अपने को दी है इसने जीरो पॉइंट सात, जीरो पॉइंट सात सेंटीमीटर। तो अपने को क्या पूछा है, इस ठोस का अपने को क्या पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है, तो इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे तो क्या आएगा, ठोस का पृष्ठीय क्षेत्रफल कहाँ कहाँ कलर हो सकता है इसमें, ठीक है, पृष्ठीय क्षेत्रफल देखो कलर कहाँ कहाँ हो सकता है, एक बार देखो आप, कलर अपन कर सकते हैं इसमें यहाँ बाहर वाले इलाके पे यहाँ कर सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे पूरे पे हो सकता है, नीचे वाले पे, ठीक है, इस पूरे पे होगा, फिर यहाँ बाहर इस वाले पे पूरा होगा, ठीक है, ये बाहर वाली पृष्ठ है इस पे पूरा होगा, फिर अंदर यहाँ पे इस वाली पृष्ठ में पूरा अंदर होगा, और यहाँ पे पूरा अंदर की तरफ ये कलर होगा, ठीक है, ये अंदर पूरा कलर हो जाएगा, ठीक है, ये पूरा कलर होगा अंदर वाला हिस्सा, ठीक है, शंकु पूरा अंदर से कलर होगा, और यहाँ पे भी कलर होगा, ये पूरा वक्र पृष्ठ है ये वाली, तो ये वक्र पृष्ठ है, ये भी पूरी कलर होगी, ये भी पूरी कलर होगी, ठीक है, यहाँ पे भी कलर होगा, यहाँ पे भी कलर होगा, तो केवल कौन सा हिस्सा बचेगा, हिस्सा बचेगा कौन सा, केवल ये वाला वर्त बच जाएगा। तो वक्र पृष्ठ निकाल रहे हैं तो अपन क्या करेंगे, इसके अंदर अपने पास क्या करना है कि बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो बेलन के अंदर तो वैसे ही साइड वाला आ जाएगा, बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, प्लस क्या आएगा, शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, और एक नीचे क्या बच गया, ये अपने पास वर्त बच गया, ये वाला, इस वर्त का क्षेत्रफल, तो प्लस क्या आ जाएगा, वर्त का क्षेत्रफल। ठीक है, तो यहाँ से अगर अपन देखें तो बेल, बेलन का अपने पास वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, two pi R H, plus शंकु का क्या होता है, शंकु का वक्र पृष्ठ अपने पास होता है पाई आर एल, प्लस वर्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर. तो ये तीनों मान है, इसके अंदर अपन मान रखेंगे और यहाँ से अपन आंसर आसानी से निकाल सकते हैं। इसके अंदर देखो सब में कॉमन कुछ आ रहा है तो कॉमन ले लो, कॉमन पाई आर सब में कॉमन आ रहा है तो पाई आर कॉमन ले लो। पाई आर कॉमन लिया तो यहाँ पे क्या बचा, टू पाई प्लस यहाँ पे एल बचा, प्लस यहाँ पे क्या बचा, आर बचा। तो यहाँ पे मान रख दो, पाई का मान बाईस बटा सात, आर का मान कितना आया जीरो पॉइंट सात, तो यहाँ पे आ जाएगा इंटू जीरो पॉइंट सात, फिर कोष्टक दो इंटू पाई का मान, पाई आर तो कॉमन ले लिया ना, आर एच बचा यहाँ पे, पाई आर तो कॉमन लिया तो टू एच बचा यहाँ पे, टू एच, यहाँ पे टू एच आएगा। एच का मान क्या है, एच का मान है अपने पास टू पॉइंट चार, टू पॉइंट फोर, दो पॉइंट चार है, प्लस एल का मान कितना है, एल का मान है अपने पास दो पॉइंट पाँच और आर का मान है जीरो पॉइंट सात। तो ये वाले मान अपने को यहाँ पे रखने। इसको सरल करेंगे तो कितना आएगा, ये यहाँ से पॉइंट हटा तो बट्टा में आ जाएगा दस, सात से सात कट गया, ठीक है, सात से सात कटा तो कितना आ गया, बाईस बट्टा दस बचा यहाँ पे तो, और यहाँ पे चौबीस दूनी अड़तालीस तो चार पॉइंट आठ प्लस दो पॉइंट पाँच प्लस जीरो पॉइंट सात। तो यहाँ पे अगर अपन देखें तो अपने पास क्या है, इन सबको जोड़ेंगे तो ये कितना बन जाएगा, चार पॉइंट आठ, दो पॉइंट पाँच और जीरो पॉइंट सात, इनको सबको जोड़ेंगे तो ये बन जाएगा अपने पास आठ। कितना आ जाएगा, आठ। अब बाईस और आठ को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा एक सौ छिहत्तर, बट्टा के अंदर है दस, दस का भाग लगा देंगे तो कितना आएगा सत्रह पॉइंट छः, और सब सेंटीमीटर में थे इसलिए क्या आ जाएगा ये अपने पास सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये अपने पास इसका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। मैन इस क्वेश्चन के अंदर बस यही याद रखना है कि पृष्ठीय क्षेत्रफल कौन कौन से लेंगे अपन। अब ये ऊपर वाला ऑटोमेटिक हट गया, अगर अपन संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल लेते बेलन का तब अपने को क्या करना पड़ता, वर्त का क्षेत्रफल हटाना पड़ता, लेकिन अपन ने केवल वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल लिया है तो अपने को ये वाला जोड़ना पड़ेगा फिर वर्त का क्षेत्रफल, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन। क्वेश्चन नंबर नौ देखिए, लकड़ी के एक ठोस बेलन के प्रत्येक सिरे पर अर्धगोला खोदकर निकालते हुए एक वस्तु बनाई गई है, जैसा कि आकृति इसके अंदर अपने को दिखाया गया है। यदि बेलन की ऊंचाई 10 सेंटीमीटर है और आधार की त्रिज्या तीन पॉइंट, बेलन की ऊंचाई कितनी दी है? बेलन की ऊंचाई अपने को दी है, यहाँ से ये ऊंचाई दी है 10 सेंटीमीटर, ठीक है। बेलन की ऊंचाई है अपने पास 10 सेंटीमीटर और आधार की त्रिज्या है, त्रिज्या कितनी दी है, यहाँ से यहाँ तक आर की जो वैल्यू है वो अपने को दे रखी है तीन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर, ठीक है। तो इस वस्तु का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। अब संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल मतलब वो कलर कहाँ कहाँ होगा, जो अंदर वाला ये नीला वाला इलाका है यहाँ पे कलर होगा, ठीक है, अंदर वाले में कलर होगा और बाहर इस वाली पृष्ठ पे कलर होगा। तो अपने को निकालना क्या है इसके अंदर, क्या क्या दे रखा है, बेलन की त्रिज्या, बेलन की ऊंचाई दी है, बेलन की ऊंचाई कितनी दी है, बेलन की ऊंचाई, बेलन की ऊंचाई अपने को दे रखी है दस सेंटीमीटर, ठीक है। और बेलन और अर्धगोले की त्रिज्या एक ही होगी, बेलन और अर्धगोले की त्रिज्या है वो एक ही होगी, अर्धगोले की त्रिज्या ये कितनी दी है, ये अपने को दी है तीन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर। तो क्या पूछा है, संपूर्ण पृष्ठीय वस्तु का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, वस्तु का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल पूछा है, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो ये क्या होगा, बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल प्लस ऊपरी अर्धगोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, ऊपरी अर्धगोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल और प्लस क्या हो जाएगा, नीचे वाले अर्धगोले का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है। तो बेलन का अपने पास वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल है वो क्या हो जाएगा, बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ये तो हो जाएगा अपने पास two pi R H plus ऊपरी अर्धगोले का फॉर्मूला वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा, टू पाई आर स्क्वायर, और नीचे वाले का भी यही होगा टू पाई आर स्क्वायर. तो इन सबको अपन आपस में जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा टू पाई आर एच, ये दोनों आपस में जोड़ेंगे तो ये कितना हो जाएगा चार पाई आर स्क्वायर, ठीक है। इसको आपस में जोड़ देंगे तो यहाँ से अपने पास वैल्यू पुट करेंगे और आंसर निकाल लेंगे। तो यहाँ से देखिए अपन कैसे करेंगे, इसमें कॉमन आ रहा है कुछ, टू पाई आर कॉमन आ रहा है, तो यहाँ से टू पाई आर कॉमन ले लो। टू पाई आर कॉमन आया तो यहाँ पे क्या बचा एच, और यहाँ पे क्या बचा टू और आर बच गया, ठीक है, टू आर बच गया अपने पास। तो यहाँ से इसका मान यहाँ पे रख दो, मान रखेंगे तो क्या आएगा, मान रखेंगे तो अपने पास आ जाएगा दो इंटू बाईस बट्टा सात, और आर का मान अपने को कितना दिया था तीन पॉइंट पाँच, तो यहाँ पे लिख देंगे तीन पॉइंट पाँच। एच का मान कितना दिया था दस, तो यहाँ पे लिख देंगे दस प्लस दो इंटू आर का मान कितना था तीन पॉइंट पाँच। तो यहाँ से अगर अपन इसको सरल करेंगे तो ये इससे पॉइंट गया तो यहाँ बट्टा में आया दस, इससे ये कट गया पाँच बार, पाँच से ये कटा दो बार, दो से दो कट गया, तो बाहर तो बचा अपने पास बाईस, यहाँ पे बच गया दस प्लस दो इंटू तीन पॉइंट पाँच करेंगे तो ये हो जाएगा सात, दस और सात हो गए सत्रह, तो बाईस इंटू सत्रह, बाईस को सत्रह से मल्टीप्लाई करेंगे तो अपने पास कितना आ जाएगा, ये अपने पास आएगा तीन सौ चौहत्तर, तीन सौ चौहत्तर सेंटीमीटर में था तो सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये अपन ऐसे आसानी से ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है। तो ये थी अपने पास प्रश्नावली तेरह पॉइंट एक। इसके अपन ने क्वेश्चन किए, सिंपल सा है, कुछ नहीं करना, बस अपने को कहाँ अपन कलर कर सकते हैं बस इतना याद रखना है। सब में वक्र पृष्ठ था इन क्वेश्चन में लगभग, ठीक है, तो अपने को लगभग सब में वक्र पृष्ठ का फॉर्मूला इनमें लगाना था, ठीक है। थोड़े क्वेश्चन खुद से मिलाइएगा, कोशिश कीजिएगा, आसानी से समझ में आ जाएंगे, बस थोड़ी प्रैक्टिस चाहिए होगी ना, जितनी प्रैक्टिस करोगे उतना सही रहेगा।